तो नवरात्री और गुरुबार की धेर सारी शुपकावनाओं के साथ आप सबी का बहुत-बहुत स्वागत है सीधी बात प्रबुजी के साथ में ऐसे कहा जाता है भकती में तागत है भगवान को बुलाने की वरना क्या जरूरत थी श्रीराम को जूटे बेर खाने की और वही भगवान के नाम के हमारे शरीर पर हम टेटू के रूप में जब बनवाते हैं तो क्या ये सही है या गलत है और आज इसी विशेय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं जो बहुत ही महत्मून विशेय है आज कल फेशन में लोग बहुत सारे टेटू बनवा लेते हैं अपने शरीर पर और कई बार वे टेटू भगवान स संबंदित भी होते हैं और ये एक उल्जन होती है कि वो जो कर रहे हैं वो सही है या गलत है तो आज इसी विशेय पर हम चर्चा करेंगे और जो आज हमारे तरशक नए हैं जो हमसे आज पहली बार जोड रहे हैं उनके लिए मैं हमारे आज के स्पीकर के बारे में संचिप् इस ग्रेश सनातन धर्म प्रभुजी प्रभुजी बाइ प्रोफेशन इंजीनियर है उन्होंने नाइटी से अपनी इंजीनिरिंग की इसके उपरांत उन्होंने टाटा मोटर्स में एजे मैनेजर वर्क किया और कुछ समय पशाद उन्होंने अपना संपूर जीवन भगव प्रभुजी का स्वागत करते हैं इस ग्रेश सनातन धर्म प्रभु अरे कृष्णा प्रभुजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है प्रभुजी आज का विशेफ बड़ा ही रोचक है क्योंकि जैसा हम देखते हैं कि फेसन का दौर चल रहा होता है और फेसन के दौर में नहीं नहीं चीज़ें निकलती हैं लेकिन फिर भी आज अभी जो फेसन का दौर है और जो कुछ हमारे शास्त्रों में है उसे हम जोड़ना चाहते हैं तो अगर आपकी आग्या हो तो क्या हम इस कड़ी को आगे बढ़ाए हम बताना चाहते हैं जब शीला प्रभुपाजी हरे कृष्णा अंदोलन जो है वो पास्चाद देश में लेके गए तो हरे कृष्णा कट फैशन बन गया सम लोग जो है अपना से मुंड़ा के जो है यहां पे शिखा रख कर कर जो है हाथ उपर करके हरे कृष्णा हरे कृष्णा वो हरे कृष्णा का कट बन गया मेरी आप आपसे एक नावर विनन्ति है किया आप कर सकते हैं तो क्या है वो हरे कृष्णा कट बन गया और यहां तक कि मूविय समें भी लोग जो है आहरे कृष्णा डूटी इसके वारे मिन बताने लग गये मूवियस में कमर्शल्स से आड़िज्मिंट में और टीवी सीरीज में हमें हरे कृष्णा इसा करके जो है सभी लोग इसको नकल करने लगे तो प्रभपाद जी को यह बात जाके पहुंच गए कि क्या कर रहे हैं लोग जो है हमारी नकल उतार रहे हैं इमिटेटिंग अस क्या करें प्रभपाद ने का इमिटेशन ऑफ गुड इस गुड यानि कि किसी अच्छी चीज के अब नकल करते तो अच्छी बात है नो प्रॉब्लम तो यह भी एक फैशन है बहुत चारे जो है है यह भी तो लोग भी जो है काफी इंटरस्टिंग होगा इंटरस्टेट अच्छी इंटरस्टेट की पहनते हैं अच्छी बात करने लग गए वीज़ दिस पेंट उन्हें अनको पता नहीं है कि सिर पेन ने ने बारांग में हम लोग लगाते हैं तिलक गुपी चंदर राइट वेरी गुट तो हरेकृष्ण आप प्रोज ऐसे कहा जाता है फेशन की दौर में गारंटी की इक्षा ना करें लेकिन मैंने से सुना है कि स्कॉन में अगर कोई एक बार आ जाता है तो भगवत दाम की गारंटी पकि है उसके काण ओड़ी जिए अफकोस सिर्फ आना नहीं है जो नियम है प्रवपाद जीने शिक्षा बताए है उसको फॉलो भी करना प्रवपात में बोला कि आ विल टेक मैं फॉलोर कि बैख तो इनके जो अनुए बननना है अनुए बतलब क्या इसलिए प्रवपात जी तो प्रभुपाद जी अपने अनुआई को सबको लेके जाएंगे बहुता है जी बिलकुल प्रभुजी तो प्रभुजी मैं जानना चाहूंगा कि यह जो टैटू बन बाते हैं या फिर कोई अपने शरीर पर भागवान के नाम को अंकित करता है क्या है सास्त्रों में इसका क बिलकुल तो शास्त्र में जो जो चीजे वरनित की गई है वो हम आमको बता देंगे तो अगर आप हमारे भक्ति रसामर्ट सिंदू नेक्ट ऑफ दिवोशन जिसको बोलते हैं उसके नवे अध्याय पड़ेंगे तो वहाँ पे एक सेक्शन आता है तिलक के बारे में तिलक पुलसी बीड ऐसा सेक्शन है तो वहाँ पे देखा जाए तो पद्मपुरान का एक बहुत ही सुन्दर श्लोक आता है उस पद्मपुरान के श्लोक में बताये गया है कि वैश्नो कौन है वैश्नो वह व्यक्ति है जो अपने शरीर को तिलक और कंठी इन दोनों से अलंकृत करता है तो तिलक और कंठी धारन पर्तिक करने वाला ये वैश्नो का प्रतिक है Yes, of course, अगर शृतनी महापुरू को जो पूछा गया था कि वैशनव कौन है, थो उन्हें की जो भगवान का नाम लेता है वो वैशनव है. फिर से जाके पूछा था उनको अरे वैशनव कौन है. उन्होंने बताया कि जो सतत भगवान का नाम लेता है वो वैशनव है. तीसरी बाहरी चिन्नों के बारे में बात नहीं कि तो वैश्णों ता जो है हरी नाम के उच्छारण से आती है लेकिन वैश्णों को पैचान भी तो एक होती है वैश्णों कौन है वो पैचान में आना चाहिए जिस प्रकार से विश्णु दूद कौन है वो पैचान में आ जाते हैं शतुर बूज होते हैं, शंक चक्रक अगदा पद्म धारन करते हैं, यमदूत कौन है, वो भी तो पैचान में आने चाहिए, तो उसी प्रकार से पद्म पुरान कहता है कि वरिश्णों जो है, उनको पैचानने के लिए जो है, ये बताया गया है कि व्यक्ति ने तिलक और कड् अच्चा की है, ना साधिकेश परियत्म, उर्धोपन रसुषोगनम, चिद्रम अध्ये समाय उक्तम, तद्वसेद हरी मंदिरम, तो ये क्या है? हरी मंदिर, यानि ये भगवान का मंदिर निर्मान कर रहे हैं, यक्ति तिलक पैनता है किसलिए? यक्ति तिलक धारन करता है, तो जैसी वो तिलक धारन कर, ओम केशवाय नमह, ओम नाराय नाय नमह, वो मंत्र उच्चानन करते हुए तिलक धारन करता है, तो वो हरी मंदिर का निर्मान कर रहे है, तो भगवान जो है, वहां आके वास करते है, तो ये शरीर कुछ पंच महा बूत से बना हुआ कोई भव दूसरा, जब हम तिलक धारन करते हैं, तो हमें धेर सारी जो नकार आत्मकता है, इविल फोर्सेस, नेगिटिविटी और कल्यूक के दुष प्रभाव, ऐसे प्रकार के दुष प्रभाव से बचने के लिए जो है, हम लोग तिलक लगाते हैं, और तीसरा, हम तिलक लगाते ह देखता है, तो क्या हो रहा है, उसको भी क्रिष्ण का स्मरन हो जाता है, वो भी क्रिष्ण का स्मरन करता है, अरे, हरे क्रिष्णा, हरी बोल, इस कौन, ऐसे करें के क्रिष्ण का स्मरन करता है, बिल्कुल, तो इसलिए ऐसे धारन करते हैं, Coming back, व्यक्ति जो है, शास्त्रानुसार अपने शरीर पर भगवान विश्णू के चिन्नों को भी धारंग कर सकता है खास करके श्री विश्णू के जो पंत होते हैं, उनमें एक चिन्न, जब दिक्षा होती है तो दिक्षा के पांच अंग है इस प्रकार से ये पांच चीजे दिक्षा बताते हैं, इसलिए प्रभपात ने देखा कि उनके जो अनुचरते तभी पास्चात देश के, तो उतने जो है योग्य नहीं थे, इसलिए प्रभपात जी ने क्या किया, इसको दो दिक्षा में वितरन कर दिया तो उर्धो पुंडर और नाम को जो है पहली दिक्षा बोल दी, फिर अर्चना और यग्णि को जो है उन्होंने दूसरी दिक्षा का नाम लिया, और जो चिन है चिन, इसको प्रभपाज ने घटा दिया, वो वाइकुंट गती है, हमारी गती जो है वाइकुंट नहीं है, बोलो प्रणावन है, तो चिन हम लोग गौड़ी वैश्नों लगाते नहीं है, तो शंक चक्र, विश्नु के जो चिन है उनको लगाते हैं, ये शास्त्रा अनुसार है, शंक, चक्र, गदा, पद्म, ये चार चिन जो है व्यक्ति लगा सकते हैं आपके शरीर पर, इसमें उच्चारन करा के जो है ऐसे चिन और ऐसे तिलक को लगाता है, तो व्यक्ति जो है, जहां जिसी भी स्तान में वो रहते हैं, उस स्तान को वईकुंट बना देते हैं, ये है किसका अद्म पुरान का काथा नेक्स्ट, फिर आगे जो है प्रमान देते हैं, रुपको व्यक्ति भगवान के नाम से जो है, भगवान के नाम से जो है, उसको पेंटिंग करता है, तो भगवत नाम हर जगा है, केशव, मादव, गोविन्द, हरी, दामो अधर, ऐस प्रकार से, पद्मा नाभा, तो भगवान के जितने भी अलग-अलग नाम है, कृष्ण, राम, गोविन्द, ये पूरे शरीड में भगवान का नाम लिख देना, ये भी जो है, शांस्त्र के अनुसार, लाउड है, यस तवेक्ति जो है, अपने पूरे शरीड को भगवान के नामों से बर सकता है, हरी कृष्ण, महामंतर से भी लिख सकता है, there is absolutely no problem, ये शांस्त्र में ज देखोगे, तो दूर से ही भाग जाना, प्लीस, उसके पास मत जाओ, क्यों? क्योंकि हमारे आधिन जो है, सब पापी जिवातमाते है, sinful people, yes, हो ही हमारे आधिने, जैसे ही किसी ने भगवान नाम का अश्रे लिया है, yes, या भगवान के श्री चरण का अश्रे लिया है, ये ह हमारे जूरिस्डिक्शन, यानि कि हमारे शेत्र में आता ही नहीं है वेक्ति, ये हमारे शेत्र के बाहर वाला वेक्ति है, तो घृपा करके पंगा मत लीजिए, आजामिल जैसा केस वापिस नहीं होना चीए, विश्ली बार विश्णुदूतर ने छोड़ दिया था, क्या अगली बार नहीं छोड़े, तो ध्यान पूर वक्त, सावधानी बर्कनी चाहिए, तो फिर से एक और श्लोग आता है पत्मो पुराण में, जहां पर फिर से प्रमानित है कि सैंडल वूड पल्प, यानि जो चंदन है और पेंटिंग, भगवान के अलग-अलग नामों का प नाम जाता है, तो अगर आप भक्ति रसामरत सिंदु के नवा अध्याइ पड़ेंगे, तो इस इस मेंशन बरी क्लिर, प्रभुजी आपने बहुत अच्छे तरीगी से बताया, मेरा इसमें प्रश्न उखता है कि कई वार हम देखते हैं लोग भगवानों के नाम को अपने ह आत पर या ठतेली पर लिख लेते हैं और बताते हैं कि कई वार हम उन अवस्थाओं में नहीं रहते हैं उन शरीर की अंगों को सपर्श कर देते हैं जो की गलत है, तो क्या उससे पाप नहीं लगता व्यक्ति को? हाँ हाँ हाँ, गुड क्वेशन लेखिए एक चीज जाननी चाहिए कि भगवान नाम कभी अपवित्र नहीं हो सकता हाँ, अभिन्नत्वम नाम नाम इनो, नाम चिंतामनी कृष्ण चैतन्यरस विग्रह, पूर्ण शुद्धोन इत्ने मुक्तो, अभिन्नत्वम नाम नाम इ भगवान की इतनी शक्ती है, अगाद महीमा है, कि जिस भी शेत्र में वो रहे, वो शेत्र को पवित्र कर देते हैं, और जो वैशनों उसको धारन करते हैं, उसको पवित्र कर देते हैं, और एक और चीज बताना चाहता हूँ, शरीर के हिसाब से जो है, शरीर का जो अगला भाग है, the front part, उसको जो है, शुची कहा गया है, शुची यानि कि शुद्र, और शरीर का पिछला भाग जो है, वो मुची है, उसी प्रकार से नाभी के नीचे, नीचला वाला भाग जो है, वो भी मुची है, और नाभी के उपर वाला भाग जो है, यह शुची है, यह शास्त वहान चेत्र के नाम पर नहीं लगे हुआ है। तो पुजारी गण जब आचमन करते हैं, तो यहां से आचमन का जो जल होता है, उसको धारन करते हैं, ऐसा करके, अगर यहां से अगर हम लोग जल धारन कर रहे हैं, तो हाथ जो है उसको पुना शुद्धी करन करने की भी आवशक्ता नहीं है, ऐसी विदी शास्तन में बूली गई क्यों कि ब्रह्मतिर जो है यहां से पीना किसी भी प्रकार की अपवित्रता निर्मान नहीं करता तो ऐसे शास्त्र में बहुत सारे नियम है तो हमें देखना चाहिए तो निचला वाला भाग यहां पे सब नहीं लिखना चाहिए पैरों के उपर नो वह अपमान जनक होगा लेकिन बाकी अंग जो शुची अंग है वहां पर जरूर भगवान का नाम लिख सकते है तो जैसा प्रुची आपने बताया कि सुची और मुच का कंसेप्ट आपने दौन हमें बताए अब यह प्रेश्टन यह भी उठता है कि कई बार लोग भगवान के नाम लिखते हैं और कई बार कई देवी देवताओं की प्रतिमा को भी अपने सरीर में या उनके फोटोस को बन बा लेते हैं तो क्या यह भी शास्त्रों में बिब आता रहना चाहते हैं कि सद्भावना जैसे हनुमान जी ने भी अपनी चाती भाड़ करके जो है सीता राम लक्ष्मन के दर्शन कराये थे उनके शरीम में तो भावना सद्भावना है लेकिन हमेशा हमें याद रखना चाहिए कि जो भी हम करें वो शास्त्र अनुसार होना चीज़े जो भी कुछ करते हैं तो शास्त्र का पालन अवश्य होना हीब हम ने सुना जाहां तक हमने सुना लोग उनके भी नाम लिख सकते, क्योंकि वो भी एक तरीके से भगवन नाम से जो है, स्वतंत्र नहीं है, तो उनके जो उपासके वो उसको लिख सकते, लेकिन जो वईश्नव है, यह भगवान का नाम लिखते है, भगवान, श्री हरी का, श्री कृष्ण का, यह नाम लिखते तो इसके गुण बताए गए पापों से मुक्ति केत कब होती है जब आप भगवान का नाम लिखते है कृष्ण का नाम लिखते है पापो से कृष्ण लोग की गति कब होती है जब आप कृष्ण का नाम दिखें यमराज से मुक्ति कब मिलते है यमदूत यमराज से कृष्ण का नाम दिखें क्यों कि कृष्ण का नाम है मुकुंद और कोई भी मुकुंद नहीं है जो विशेश रूप से मुक्ती प्रदान करते हैं वो है मुकुंद तो मुकुंद इस कृष्ण और कोई देवी देवता जो है वो भी एक तरीके से प्रकृति की नियम के आधिन है ज्यादा तर देवी देवता भी इतिंग गुणों के आधिन आते हैं वो सत्व गुण के आध लिखते हैं कि लोग फेशन में आके कई बार माताजी लोग महंदी लगाते हैं और महंदी लगाने के बाद उसमें श्री राध्य या भगवान का अन्य नाम भी उसमें लिख देते हैं तो इसका उन्हें फल प्राप्त होगा या कुछ गलत है यह ज़रूर वाइनाट अगर भगवान का नाम कहीं भी आप लिखेंगे भगवान के नाम लेने के लिए नाम उच्चारण करने के लिए कोई नियम नहीं है नाम लिखने के लिए क्या नियम होता है निका है शास्तर में क्या लिखा है क्लियर लिए आप भगवान का नाम अपने पूरे शरीर में पेंट क कर सकते हैं इससे आपका लाभ ही लाभ होगा, तीन स्टेट्मेंट प्रहुपाद बताते हैं, रुब्ग स्वामी प्रहुपाद और हमारे वक्ति वतान स्वामी प्रहुपाद इसको अनुवद करते हैं, तो नाम मतलब जो है वो शुद्ध ही होगा, it will always be pure, गवगवन नाम, तो एक और चीज जैसे for example कुछ लोग जैसे आपने मेहंदी का उदारण दिया यह लो प्रॉब्लम यह न के न प्रकार इन कृष्ट का नाम स्परण हो रहा है कृष्ट का नाम आप लिख रहे हैं क्योंकि नाम देखा जाए तो एक श्लोक आता है सांकेत्यम पारिहासम्वा स् नाम का मतलब नहीं पता लेकिन गाना बहुत मदूर लग रहा है तो वेरी गूर्फल सांग वो क्या है स्तोबम और चोथा है हेलनम हेलनम यानि ज्यान कए उसका कोई द्यान की द्यान की जब करता है जानपूर अगजप नहीं कर रहा है, कोई बात नहीं है, उसके जितने भी पाप हैं, सारे पाप भूल सकते हैं, भगवन नाम के स्पश्कुचारण से हैं, येस, तो ये शक्ति, तो भगवन नाम लिखने से भी वही लावाला, कि नाम तो नाम है, तो जैसा प्रोशी आपने बताया है, कि अगर कोई व्यक्ति, अन्नूइंगली हम बोल सकते हैं, अग्यान बस भी अगर भगवन के नाम लेगा, उसे फाइदा होगा, और आपने लिखेंगे, तो उसे भी फाइदा मिलेंगे, लिए कई बार लोग चालाकी करते हैं, कोई और उसे प्लानिक से फाइदा जाएंगे वो, श्रमा कीजिए, अच्छली स्पीकिंग, हम खास करके कल्यूक के लोगों को लगता है कि हम लोग बहुत बहुत ज़्यादा ओर स्मार्ट है, या टू ओर स्मार्ट, अट्स अ प्रॉब्लम, हमको लगता है कि हम कुछ भी करके जाहें नियों को तोड़ मरोड कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं, इन फैक्ट हमारे शास्त्रों में जैसे नाम की महिमा दी गई है, उसी प्रकार से नाम के दस नाम अपराद भी उलेक किये गया है, तेन ओफेंसेस, और सात्वा अपराद क्या है, सात्वा अपराद नाम नो ब अपराद हैं, और ऐसे भगवान नाम के अपराद से व्यक्ति बहुत ही गहरे नर्क में जाए, तो इसलिए इस प्रकार से नाम को गभी गाली नी देनी चाहिए, तो प्रोजी जैसे आपने बताया, अगर एक व्यक्ति दीख्षा के समय, जब उसकी दीख्षा होती है, और संग चक्र, जिस आपने होता है, अपने सरीर पर धारन करता है, और आजकल जो व्यक्ति टैटू अपने सरीर पर बना लेते हैं, क्योंकि दीख्षा से उसका कोई संबंद नहीं है, तो क्या ये दौनों प्रोसेसों के समय, सेम उनको लाप राप्त होगा, या दीख्षा के क बन जाता है पूरा उनके, और कोई स्लोगन लिखवाता है, कोई नाम लिखवाता है, कोई भगवान की पृतिमा बन बाता है, या फिर अलग-अलग तरीके से भी करते हैं, तो एक जैसा आपने बता है कि शास्त्रों में बनित है, कि दीख्षा के समय पर व्यक्ति अपने सर पर अंकित कर रहा है, तो क्या ये दोनों प्रक्रिय समान है या कुछ अंतर है इनके अंदर, जब हम टैट्वों की बात करते हैं, एक तरीके से भावना सही है, वो किसी गलत चीज का टैट्व नहीं बना रहा है, किसका टैट्व बना रहा है, भगवान से संबंदी चीजों अगर टैट्व बना रहा है, और हां कि नहीं, अगर कोई व्यक्ति नया है, रख्ती भावना में, या फिर अभी तक पूरा परीपक्व भक्त नहीं बना हुआ है, तो फिर अप्सुल्टी नो प्रॉबल्म, कोई इस्व नहीं है, कूस तो किसी और चीज का टैट्व बना र अच्छा है, कि वह जो है, भगवान का ही टैट्व बना ले भगवान के नाम होगा, इस फाइन बट, मैं दो चीजे बताना चाहता हूँ, कि बहुत बार ऐसे टैट्व बनाएं के, मेकैनिकल, वह तरीके से मेकैनिकल चीज हो जाती है, अभी मेकैनिकल का, I am not getting the right word in Hindi, मतलब क्या बोलें, एकदम अचे तरूप से हो जाता है, जैसे for example, आपने कुछ मंदिरों में देखा होगा, मुया भी चौक गया, जब हम मंदिरों में बगवान का दिया जलाते हैं, हाँ कि ने, तो कुछ लोगों ने क्या किया, कुछ लोगों ने जो है, वहाँ पे एक लाइट दिया जाल रहा है, लेकिन आक्यूरी देखा कहा जए तो क्या है? एक मशीन, मशीन है, बहुत जगह जब भगवान दी, ने तैकुर जी की आर्ती होती है, तो घंटी बजनी चाहिए, बहुत बज़नी चाहिए, घंटी कॉन बजाते है? भक्त लोग बजाते हैं, घंटी है वे उचसव है घंटिया ऐब जाते हैं है टैंग-टैंग-टैंग-टैंग-ट्रम्स तो अभी आज कल मंदिरों में कुई नहीं क्एक चेक्टार गोटरा इसलों को इसका महत्म नहीं पता तो तो लोग मंदिर से छोर चाड़ों का वह अपना पैसे कमाने में लगे और कोई जानते हो ने क्या गर दिया तो लोगों ने जो मशीन लगा दिया इसे करें को मशीन बस ता है इतना अच्छा बज़ा रहा है इसे के कौश भी बच जाता हूँ My God, that's very mechanical एक्ति जो जाएगा उसको भक्ति भाग कैसे अनुम्ह होगा तो उसी प्रकार से अगर हम जब रोज तिलक लगाते हैं तो ऐसी चेतना से जब हम तिलक लगाते हैं तो भक्ति भाव जागरत होता है, ये भी भक्ति है तो ये चौसक अंग में से ये बहुत मुक्यांग है इसलिए वेदिक परमपरा में कोई भी हो अलग अलग प्रकार से तिलक वो लगाते है वैष्ण व ब्राह्मन जो है वो गुर्दोपुंड लगाते है कुछ ब्राह्मन जो हो शेवेट आप म्यूट कर लीजे वो जो है भस में लगाते है और शत्री होते है वो आरदय चंदर लगाते है वैष्य होते है वो बिंदु लगाते है इस प्रकार से तिलक की परमपरा जो वरनाश्रम में भी है अब होगाते हैं यह करते हैं अधर चया करने सकेंद लगाते हैं तो एक चेतना बंती है कि मैं क्रिश्न का दास हूं एक चेतना बंती है कि मैं और यह शरीड मेरा नहीं यह कृष्ण का मंदिर है, एक चेतना मंति ही कि जब हम लगाते तिलग तो हम दूसरों को भी कृष्ण का स्मरण कराने में सहायता कर रहे हैं, हमकी सेवा कर रहे हैं, यह बहुत ही ज्यादा एक सचेत प्रक्रिया है, इसको लेकिन जैसे अगर कोई व्यक्ति हार जगा टैटू बना लेगा, भावना बले सही हो, सथ भावना सही बना रहे हैं, लेकिन फिर वो चेतना एक टाइम के बाद चली जाएगे, बिकम्स वेरी मेकैनिक, डोट यू थिंक आप लोग बताईए, वाट यू थिंगे, मेरे हिसाब से लगता है मुझे, जैसे बिकम्स और दीसरी चीज आजकल के जो टैटू बनते हैं, अगर आप थोड़ा रिसर्च करेंगे, तो हमारे स्किन के उपर, हमारे जो चम्डी है, हमारे स्किन है, हमारे शरीम के उपर, वो यह गोपी चन्दन तो बढ़िया है, गोपियों का जो है, चरन कमले है, इस नाचरल मेकप टिट अवाल दो गोपी स, तो यह लगाना कोई बात नहीं, बड़ी बात है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति जो है, वो केमिकल्स लगाते हैं अपने शरीर पर, तो उसका रियक्शन ब करना है, तो प्रति दिन कीजिए, ताकि क्या हो जाए हम लोग सचेत अवस्ता में, उस चीज़ को करें, ना कि अचेत हो करके, अरे लगा दिया भी, दबा लग गया, लेकिन जो चिन्ने शास्त्र के अनुसार लगे गए हैं, यैसे विश्णु के चार चिन्न, ये सब लगा है, हड़ी को चुएंगे तो तुरंत व्यत्ती ने नहाना चाहिए, लेकिन वाट इस कौंच, ये शंक हम बजाते हो क्या है, हड़ी तो है, हाणा समुद्र में पाने वाली हड़ी है, लेकिन वो बजता है, तो सारा मंगल में वातावरण निर्मान हो जाता है, तो क्योंकि जो है, कोई छुएगा तो तुरंत नहाना चाहिए, लेकिन गोबर जो है, गोमाता का गोबर, उसके कितने सारे अमेजिंग प्रोड़क्स से उल्टा, गोबर के साबुन बनते हैं, उससे काफी सुद्धिकरन होता है, साइन्टिफिक वर्ल्ड, वाइग्णानी जगत भी मा अगर आपको जीवन में सफल होना है, तो बस अपने आचारे, अपने पूर्व आचारे को दिखिए, तो हमारे लिए सारे जितने आचारे, हम लोग आचारे को जादा जानते नहीं है, तो छे शडगो स्वामी है, या उतके बाद जो है, हम देखते हैं कि नरुतमदास ठाक से अपने जीवन मेतित करते थे, उनको देखिए, उन्होंने क्या बोला है, उसको सुनिये, और जो आचारे बोले तो उसको फॉलो को, परमपर आईसी को बोड़ते हैं, यस, महा जनो ये ने गतास अपनता, तो क्या हमारे आचारे गण जो है, पुरा टैटू अगरा कराते अचारे गण प्रवपा जी का आज ही में वीडियो देख रहा था, महा पर वीडियो में प्रवपा जी जो है, ओती गंबिरता से तिलक लगा रहे हैं, वेरी सीरियोस्ली सफ्लाइग, तिलक लगाते समय, प्रवपा जी एक शुद्भग का यही लक्षन होता है, वो जो भी क जो उच्सा के साथ और पूरे श्रद्धा के साथ उसको लगा रहे तिक रहोगा, येस? बहुत बहुत धन्यवाद प्रोजी, ऐसा कहा जाता है कि भक्ती जो होती है, वे हिर्दय की धर्वर होती है, और जैसे हम देखते हैं कि जब लोगों ने प्रश्न किये और हर्मान जी ने अपनी हिर्दय में राम दरवार को दिखा दिया, उन्हें बदाए कि भगवान मेरे हिर्दय में है, तो उसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति कहे कि क्यों ये बहाई आवंडर किया जाए, क्यों दिखावा किया जाए, तेलक लागा कर इस तरीक से, हमें भक्ती करना है, तो हिर्दय की धर्वर है, क्यों बहाई चीज़ों पर इतना जोड़ दिया जा रहा है, अच्छा प्रशन है, काफी लोग जै प्रशन करते है, बहुत अच्छा प्रशन है, यसे कि जायर सी बात है, то मैं आपको एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, अगर कोई व्यक्ति जो है, दूसरे व्यक्ति से प्रेम करता, तो क्या दिल के अंदर ही अंदर प्रेम करेगा, या प्रेम को व्यक्त भी करेगा, बताईए, आप बताईए, आप बताईए, व्यक्त भी करेगा, आज कल के लोग ही देख लीजिए, फरह किसा, modern day, people celebrate days like valentine's day, तो उसमें लड़का जो है, जाके लड़की को रोज देता है, yes, गुलाब का फूल देता है, what is that, expressing one's feelings, वह नही व्यक्ति इवन बोलता भी, I love you, I love you, I love you so much, I love you, ऐसा बोलता है, तो लव को भी हो, सामने वाले व्यक्ति बोले, you love me, it's fine, but express it man, क्या कर क्या रहे हो, so इस चीज से एक चीज हमें समझ में आती है, प्रेम यानि की सेवा, love means service, to love means to serve, तो अगर किसी व्यक्ति से हम सच में प प्रसन कर सके, we can please that person, इसलिए हम लोग सेवा करते हैं, right, तो भगवान की प्रेम हमें, इसलिए प्रवपाजी देखिये, प्रवपाजी is a genius, बहुत बार भक्ति को जो है, लोग, कुछ dictionary को फेत बोलते हैं, फेत तो बदलता रहता है, व्यक्ति का फेत तो बदलता रहता है, हाँ कि नहीं, इंदो, मुस्लिम, मुस्लिम, फिस्टिन, एथिस्ट, एंटागोनिस्टिक, यस, ऐसे करके व्यक्ति जो है, वो चेंज होता रहता है, फेत, वो तो बदलता रहता है व्यक्ति का, तो बदलता रहता है व्यक्ति का, तो बदलता है व्यक्ति का, तो बदलता है चेष्ठा रूप है, service, seva, so bhaa wa rup, चेष्ठा रूप तो bhaa wa rup क्या है devotion, चेष्ठा रूप क्या है service, तो अगर अंदर भावना है, तो seva की रूप में व्यक्त होगी, और अगर seva कोई व्यक्ति कर रहा है तो definitely अंदर कोई भावना है, उसकी बिना seva नहीं करेंगे व्यक् यानि की भावना, रिचुल यानि की सेवा, तब ये दोनों का मिलन होता है, तब वो स्पिरिट बन जाता है, तो एक स्पिरिट कम है या रिचुल कम है, तो भी वो पूरी परिपूर्णता नहीं होती, यानि की बता है, ये बात हमने जाननी चलिए, ओके, ब्लवाहिक नश ion пальने की आट विरखुर्णा चाहिए, तो घ्लवारी फती लिचूर्णता नहीं होता है, तो सपार्म अधियर समय करने की वह मतलती हैं, हमारे रूप बुसरोपार में, उस चीज़ को बोलते हैं, जी प्रोजे, बिल्कु सही प्रोजे, आपने बहुत अच्छे से बताया, प्रिच्छल का मीनिंग भी बताया, अगर प्रोजे, अगर बात करें, तो कुछ धर्म हैं या कुछ नंपरदाय हैं जो कहते हैं कि भगवा भगवान ने हमें कुछ स्टेंप मार्क लगा के नहीं मैंनाया है, और वो कहते हैं कि हमें जिस प्रकार से भगवान ने संसार में भेजा हैं हमें वैसा ही रखना चाहिए, इस पे आर्टिफिशली किसी प्रकार के चिन या कुछ अंकित नहीं करना चाहिए, और अगर गताना जो है शांस्त्री की प्रक्रिया एक भक्ति का अंग है तो देखिए हम लोग जो है जब आते हैं इस संसार में तो कुछ लगा नहीं है, there's nothing we have, यास तो उसी प्रकार से हम लोग जब आते हैं इस दरातल पर तो हमारे पास क्या है हमारे पास जो है freely, स्वे इच्छा ह तो स्वे इच्छा हम लोग उसका सदूपयोग कर सकते या फिर उसका दूपयोग कर सकते तो जब हम तिलक लगाते तो ये हमारी स्वे इच्छा का सदूपयोग है तो भगवान ने हमें स्वे इच्छा दी है और ऑप्शन दिया है क्या आप अपने स्वेच्चा का सदुप्योक करेंगे दुरूप्योक बराबर अभी for example व्यप्ति ऐसी आता है नंगा ही आता है तो नंगा ही रहो ना क्यों कपड़े पहनते हो we can argue like this कपड़ा जो है मनुष्य सभ्यता का लक्षन है बराबर जानवर के पास जो है अपना पिछवाड़ा चुपाने के लिए पूछ होती है it covers with that इसलिए उनको पूछ दी जाती है पूछ से वो पिछवाड़ा चुपाते हैं और जो भी मक्खी होते उसको भगाते है as a purpose of a tale हमारे पास पूछ नहीं है तो मनुष्य सभ्यता है यानि की कपड़े और जिस प्रकार से व्यक्ती कपड़े पैनता है उससे उसकी सभ्यता का जो है हम अनुमान लगा सकते हैं तो ऐसे अगर आना है तो नंग ही रहो ना क्या प्रॉब्लम है ऐसा भी तो लॉजिक आप कपड़े क्यों पैनते हो फिर है ना एक सेंस किसी भी समाज में जाएए किसी भी समुदा में जाएए इतना कि अगर हम लोग अब और जिनल ट्राइब्स यानि कि जो अधिवासी लोग यहते हैं अगर वेक्ती ऐसा बोलता है कि हम लोग बिना चिन्नों के आये तो क्यों पहनना है तो कपड़े के रहो if you want to follow that philosophy do that नहीं न तो वहाँ पे भी choice है सब्बे रहना है या सब्बे बनना है there's a choice उसी प्रकार से जब हम तिलक पहनना है नहीं पहनना है विष्णुदास बनना है कृष्णुदास बनना है नहीं बनना है यह choice हमेशा है तो जब वेक्ती जब तिलक का धारन करता है तो उसने अपने स्वईच्चा का सदुप्योग करते हुए यह गोश्णा किये कि मैं कृष्णुदास बनना चाहता हूँ अरे जैसे आपने बताया है हम भी तिलक धरन करते हैं आभुशन धरन करते हैं और शायद जब एक वैश्ण अब तिलक धरन करते हैं तो उनकी एस सच यश्वदा मैया भगवान में भगवान के संपर्ग में जो है जो आभुशन इत्यादी आते हैं तो परम पदम भूशन भूशन आंगम तो नॉमली व्यक्ति आभुशन धारन करते हैं खुद का सवंदर्य बढ़ाने के लिए लेकिन जब भगवान के शरीर में सारे आभुशन लग जाते हैं तो आभुशनों की संदरता बढ़ जाती है क्योंकि वो भगवान के संपर्ग में आगा है ऐसे शास्तर ने का है और जो मैने सुना है कि यशोदा मैया जो है आभुशन सब अलंकृत करके क्रिष्णे का आईश्वरे बढ़ा दिती है और ये गोप जो मैं जोफित्व थे उपस्तित है नेर आभुशन अक्रिष्ण निकालते हैं और वन में जिटने भी फूल है फल है या पत्र है उन सब से भागवान को अनगरत करते हैं ये नैचरल नाचरल फ्लावर से ना कि किसी आर्टिशल फ्लावर से या कुछ और से तो वन में जो उपस्तित है, naturally Krishna को decorate करते हैं, इससे उनको जो है, अत्यन्त आनन्द होता है येस, आभूशन लगाते हैं तो भगवान का क्या बढ़ता है? आईश्वरे बढ़ता है और आईश्वरे बढ़ता है तो महधूरी मा कम हो जाती है लेकिन गोपगंड क्या करते हैं, वो आईश्वरे बढ़ता की फिर से महधूरिया बढ़ा देते हैं आईश्वरे दिखा जाता है कि वश्चनव और भी बहुत सारी चीजे रखते हैं जैसे आपने बताया कि वह शिखा भी रखते हैं और कई हम देखते हैं संप्रदाय में लोग शिखा नहीं रखते हैं तो पहले तो मैं जाना चाहूंगा शिखा रखना एक संकेत है तो इसका महत्व क्या है और अगर इसे कोई धारण नहीं करता तो उसका क्या मतलब क्या यह गलत है या यह चल सकता है हरे कृष्णावाले गंजे क्यों होते हैं इस पर हमने सिधी बात ली थी तो बताने के लिए यह जब वो व्यक्ति शिखा दारण करता है इसका मतलब है ति नित्यो नित्यानाम चेतनस चेतनानाम एको बहुनाम योविद्दाति कामान यह कृष्ण का प्रतीक है क्रिष्ण एक है और जीवात्मा अनेग इस तिरी तिरीके से और यह एकलग ईश्वर क्रिष्णा और शब्रतिय वो इसका प्रतीक है और खास करके जब विद्द्यार्ती व्यक्ति बनता है तो शारिरिक चेतना से उबर निकिन लावण्यम केश धारनम जितना व्यक्ती जो है बाल रहता है जिसका हैर स्टाइल पैशन उतनी उसकी सरलता कम हो जाती और विद्या पर ध्यान कम हो जाता है श्रिंगार में ध्यान बढ़ जाता है बराबर क्योंकि एक विद्यारती को आठ चीज़े त्याग नहीं होती है क्रामम क्रोधम लोभमचे स्वादु श्रिंगार कौत्युके अति निद्रा अति सेवेत विद्यार्ति मस्टम वर जेत। तो श्रिंगार भी एक चीज होती है तो नॉमली लोग क्या करते है बाल के साथ क्या करते है शैंपू अलग अलग प्रकार के शैंपू और इसके बाद यूवी प्रोटेक्शन के लिए कुछ कंडिशनर लगाते हैं और अलग अलमेंट ओईल, कोकनट ओईल, अलग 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 प्रकार के स्टाइलिस्ट के पास जाते हैं, हैर स्टाइलिस्ट, सेलून्स, वहां जाके जो है अलग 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 प्रकार के स्टाइल कराते हैं, स्पाइक्स बनाते हैं, हैर स्टाइल बनाते हैं, तो कितना टाइम जाता है उसमें, कितना पैसा बरबाद होता है, लेकिन व जब भी कोई एक ब्राम्मनिक्ल एक्टिविटी करेंगे जैसे जब हो गया शास्त्र पाट तो शीखा बंदी होनी चाहिए भीडाश शिका अगर खोल दें तो you cannot do any verbal aqtiविटी कोई भी ब्रामनिकल एक्टिविटी शुरुआत करने से पहले शिखा बाननी पड़ती है, शिखा बानने के बाद ही जो है वन शिड डू एनी ब्रामनी क्लेक्टिविटी ये सब शास्त्र में लिखा गया है, मैंने अपनी शिखा बान दी कई बार हम देखते हैं को सादू है शिप तो रहते हैं मतलब उनका सिड तो मुड़ा रहता है लेकिन की शिखा नहीं होती है तो बताते हैं कि सब एक है, अल्टिमेटली एवरिदमो मायवद कट है बताते हैं कि हम सब ही क्रिश्न है, नमो नारायन आयन, दंड़दारन मात्रेन, नरो नारायन भवेत दंड़दारन करके जीवात्मा भगवान बन गया है, भगवान मोलके कोई अलग एंटिटी नहीं है, हम ही भगवान है, सब एक है, अब कुछ एक है तो जीव ईश्वरा इकत्व ज्यान, तो यह शास्त्र अनुसार नहीं है प्रश्ण तो बहुत सारे हैं, लेकिन यह मैं अपना अंतिम प्रश्ण पूछूँगा जिससे हमारे जो ओडियंस है, वो भी आपसे प्रश्ण कर सकें, तो प्रवजी ऐसा मैं बताए जाता है, शायद कल्यूग के कुछ सिंटम्स बताए जाते हैं कि कल्यूग में लोग कि इस प्रकार से बैबार करेंगे, और उसमें बालों का भी कुछ विवरन आता है प्रवजी, कै यह सही है अभी मैं बोला, लावन्यम केश धारनो, जो तेने बड़े सुंदर बाल होगे, वही वक्ति की सुंदरता जो है, उनके बालों के अनुसार जो है, देखी जाएगी, जिसके अच्छे बाल, वह बहुत सुंदर, जिसके नो बाल, नो सुंदर, सुंदर एखतम हो जाता है वक्ति की, लेकिन हमने उल्टा देखा है, उल्टा, देखिए, श्रीला प्रभुपाद, अभी भावतिक स्तरपुरुन को देख नहीं सकते, अपराद हो जाएगा, लेक यहां तक उसके बाद जो जो है, वो लुक्स भी चला जाता है, लेकिन भक्तों के लिए प्रभुपाद is the most beautiful person, प्रभुपाद जैसे व्यक्ति किसी ने नहीं देखा था, इतने खुश, इतने आनंदी, इतने चमकने वाले, he was just radiating light, ऐसे व्यक्ति श्रीला प्रभुपाद, तो एक तरीके से अलग ही तेज व्यक्ति से निकलता है, और व्यक्ति जो है, काफी सुंदर भी हो जाता है, it becomes very beautiful, बिल्कुल, that happens. शायद हम इसे भक्ति की सुंदर्ता कह सकते हैं, प्रोजीक, बिल्कुल, भक्ति की सुंदर्ता और भक्तों के आखों में, see, beauty lies in the eyes of the beholder, बोलते हैं, यानि कि जो सुंदर व्यक्ति है, सुंदर है तो आखों में होते हैं, व्यक्ति का, तो देखने वाला व्यक्ति अभी भक व्यक्ति की है, व्यक्ति की सुंदर्ता है, तो अब मैं अपनी टेक्निकल टीम से निवेदन करूंगा, कि हमारे ओडियंस के कॉशन को लेकर आए, तो आज का क्रिप्या करके पहला प्रश्ण, प्रस्तृत किया जाए, तो पहला प्रश्ण है, मुंचुन सिंगा, हरे कृष प्रश्ण लगाना चाहिए, या भगवान को, खुद को, खुद को चंदन लेके हम लोग जो है, तयार होते हैं, पूरी तरह, उसके बाद जाके हमें भगवान को चंदन लापन करना चाहिए, जिस पर, ताकुर जी जो बच्चे है हमारे, जब इगरा की रूप में आते तो पहले रेडी होती हैं, उसके बाद बच्चों को तहलाती हैं, पर इस रिव बी रेड़ी, ये लेकिन ये अलग चंदन की बात है, एक और चंदन जो है कास करके जो चंदन यात्रा के समय लगता है, तो चंदन पहले भगवान को लगना चाहिए, उसके बाद हम लोग भगव और जब हम तिलक की बात करें तो पहले हम तिलक लगाते हैं, उसके बाद भगवान को लगाने चाहते हैं. अगला प्रश्ण अगला प्रश्ण जो है, वो मांसी जी का है, साक्षा दंडुत पनाम प्रभुजी, मैंने भी भगवान कृष्ण का टेटू बनाया हुआ है, और साथ में मंत्र भी लिखाया है, उनका, श्री कृष्ण सर्ण अमम, तो क्या ये ठीक है, नो प्राब्लम, हरी बोल, अभी टैटू बन गया, अब क्या करें, आप कॉंशिसली भी लिखिये चंदन से, अगर आपको लिखने का इतना शौक है, तो वो कीजिए, ठीक है, दन्यवाद प्रोजी, अगला प्रश् प्रश्न है, अगर प्रती दिन जो हम पढ़ाई करते हैं, तो ये क्या एक ब्रामन कल अक्टिविटी है, येस, टीचिंग अन स्टडिंग इस ब्रामन कल अक्टिविटी, अभी आप बोलेंगे, सब्जेक्ट मैटर जो है, वीशे जो है, इसमें क्रिश्न नहीं आते है, ले लेकिन अक्टिविटी तो ब्रामन कल है, तो आप क्या कीजिए, आपने स्टडिश के साथ साथ जो है, खृष्ण भावनाम रश्विल प्रभपात के पुस्तक भी पढ़िए, थोड़ा ताइम प्रभपात का पुस्तक और अपना स्टडिश भी कीजिए, दिन ये पाथन, इस अ ब्रामनी कलेक्टिविटी, यस. क्यों बढ़ते हैं अमनुक? शुबम जी का प्रशन है, हरे कृष्ण प्रोजी, क्या हम संडे एंड एकादशी को तुलसी जी को पानी डाल सकते हैं, और चैंटिंग करते समय, मन कॉंसेंट्रेट नहीं रहता? शुबम जी कानों को जो है, प्रशिक्षित करना है कि हम हरी नाम को सुने, कि अगर हम रात को सोने से पहले 20 मिनिट कम से कम कृष्ण पुस्तक पड़े, तो हमारे कान जो है, अगले दिन हरी नाम सुनने के लिए तैयार हो जाते हैं, और अगर नहीं पढ़ पाए तो अगले पढ़िए, वो का आप कर सकते हैं, और तुलसी जी को पानी आप डाल सकते हैं, रोज, कोई प्रवलम ने, रती दिन तुलसी की सेवा करनी चाहिए, किती कुछ भी हो अगले प्रशनी के और बढ़ते हैं, सत्यम कुमार जी का प्रशनी है, या भगवान के तस्वीर वाले चैंटिंग बैग यूज करना चाहिए? कि पीछे कर देते हैं, पीट पे लगती हैं, पसी ने की बीच में जाती हैं, लोग फोनाय बैशनी क्लीन भीड़ पर अपने प्रश्ट आपसे पूछना चाहूंगा कि कई बार ऐसा होता है कि भक्त लोग पैम्प्लेट्स वगेरा बाटते हैं और उसमें भगवान का नाम होता है तश्बीर भी होती है जिसे कई बार हम देखते संकीरता निकलता है वहां पर प्रश्ट लोग बाटते हैं और फिर कुछ लोग उसका इस्तमाल करके अपने प्रेम से रख लेते हैं तो क्या ऐसी परसितियों में वह भगवान के लिखित्यों नाम है या फिर उन उन क्या करना चाहिए बाटना चाहिए नहीं बाटना चाहिए अब देखिए प्रचार करने के लिए डेफिनिटली बाटना चाहिए अगर बगवान का फोटो नहीं बाटेंगे तो लोग को बगवान का दर्शन कैसे मिलेगा प्रचार कार्यों में जो है रिस्क लेना ही पड़ता है आईडियल ये रहेगा कि लोग सब्बे रहें सुशि कि मिउट हो रहे हैं अरे कृष्णा अरी ऑडिवाल ओडियंस के आप मुझे सुन पारें साउंड क्लियर है लेकिन आप म्यूट करेंगे तब बना मुझे मेरा एको सुनाई दूगा है हम क्या कह रहे थे हम प्रचार कारिया है तो प्रचार कारिये में जो है हमें रिस्क लेना पड़ेगा ताकि लोगों को प्रशुशिक्षित भी करना चाहिए कि भगवान का अब चार्ट पर लगा सकते लेकिन कई कुडे दान में मत डाली है चाहिए तो निर्माले में डाल सकते हैं और निर्माले क्या है समझाना चाहिए कि यहां पर भगवान का महाप्रसाथ हम डालते हैं और निर्माले को अगर हम लोग नदी में या जमीन में या अगनी में डा तो उनको शिक्षित, उनको अन्य कच्छे के साथ ने मिक्स करना चाहिए। नदी में विसर जन कर देना चाहिए। यह शास्त्र बताते हैं। अगर मुर्ती भगवान की जो विशरी विग्र है। तो यह अगर हम लोग जो है नदी में डालते हैं विसर जन कर देना चाहिए। और अन्य भगवान के रिलेटेट कोई भी महाप्रसाद हो जैसे उनके फूल है। उनके फूलों को, महाप्रसाद को यह सब चोईस हम लोग जो है जो शेश बचा है उसको हम नदी में महा सकते हैं। विसर जन कर देते हैं। अगले प्रशन के हम लोग आगे बढ़ते हैं। यह वेदान जी का प्रशन है। वी नीड तो है। हुमिलिटी इन आवर डिवोशन बट इवी है वेरी लो सेल वर्थ और सेल्फ स्टीम तैन इस इट ओके और नॉट इसको अनुआ करना चाहिए याप। तो वेदान जी पूछना चाहते हैं कि हम कहते हैं कि हमें भक्ती में बिनम्र भाव रखना चाहिए बिनम्र रहना चाहिए लेकिन लेकिन हम कभी ऐसा अपने आपको कमजूर या थोड़ा सेल्फ इस्टीमिट मेंज कम आपने लगते हैं तो क्या ये सही है या गलत है देखिए जो यूमिलिटी है यानि विनम्रता है ये सत्व गुण वाली ये सत्व गुण की एक गुण है ये सत्व में है ये लो सेल्फ वर्थ यानि कि व्यक्ती जो है अपने आपको कोस्ता है अपने आपको कुछ तुछ मानता है ये तमगुण से जागरित होने वाली है जब व्यक्ति विनम्र है तो भगवान के रिए प्रचंड कारे करेगा तो प्रवपाज जी ने क्या लिखा अपने मार करने भागवत्र धर्म में यौर इंसिपनिफिकेंट बेगर वो अपने आपको एक कुछ भिक्षुक मानते थे और इस भावना से वो जो है पास्चात देश में प्रचार करने गए लेकिन अगर यक्ति का लो सेल्फ वर्दारे में किसी काम का नहीं हूँ मैं नालायक हूँ वो यक्ति कुछ नहीं करेग वो अपने लिए नहीं कुछ कर पाएगा दूसरों के लिए क्या करेगा तो विनम्रता क्या है विनम्रता यानि की सच्चाई ओनेस्टी कि मैं जो हूँ भगवान श्री कृष्ण का एक तुछ सेवक बनने का प्रयास कर रहा हूँ लेकिन लो सेल्फ वर्द मतलब मैं किसी का विनम्रता विक्ति बोलता हाला कि मैं तुछ हो लेकिन अगर भगवान की कृपा मिलेगी तो मैं बहुत सारी कारे कर सकता हूँ ने कि मेरे द्वारा बहुत बड़े-बड़े कारे से भी कर सकते हैं लो सेल्फ वर्द वाला विक्ति जो है वो उसका केंदर बिंदू अपने आप ही है जो विनम्र रहता है उसका केंदर बिंदू कृष्ण है अचारिगन प्रभपाजी है लेकिन जो जो लो सेल्फ वर्द वाला वेक्ति है लो सेल्फ एस्टीम वाला वो अप्रीज आई सेंट्रिक परसन है यस तो वो कुछ नहीं वो एक तमोगुन का लक्षन है पागवतम के पहले स्कंद में बताते हैं दो प्रकार के विरिक्ष है एक प्रकार के विरिक्ष जो है वो फूल और बहुत सारे जो है अलग-अलग फल प्रदान करते हैं और कुछ विरिक्ष होता है वो काटेदार विरिक्ष होता है उनको पहले प्रभपाद उसलेस बताते लेकिन बाद में प्रभपाजी बताते हैं कि इस नोट उसलेस, इंको हम फ्यूल की रूप में उसकर सकते हैं, इंदन, फ्यूल, we can use it like that, so nothing is useless in Krishna's creation, कोई भी चीज उसलेस नहीं है, तो कोई भी व्यक्ति उसलेस नहीं है, अपना definitely तुछ रूप से भी वो Krishna की सेवा ज़रूर क कर सकता है, ठीक है? देखिए, विनमरता का सही application भी होना चाहिए, नित्ति को, भक्ति को कब विनमर रहना है, और कब चुप रहना है, कब बात करना है, यह आना चाहिए, जैसे for example, नारद मुनी ने क्या किया था, नारद मुनी ने एक साप को दिक्षा दे दिया, उसको भक्त बना दिया, ने देखा तो साप को अलग अलग जगा चोट लग गई, खून निकल रहा है और वीचरा रो रहा है, तो नारद मुनी ने पूचे तो नारद मुनी ने पूचा यह तुम्हारी हालत कैसे हुई ना का गुरुदेव मूप यह पूला था, नमर रहना है, वाइश्नो बनना है तो नारदमीन ने का देखो, तुम्हें किसी को काटना नहीं है, लेकिन डोंट स्टॉप हिसिंग, यह मत रोको, वरना लोग आपके ऊपर कुचल के चले जाएंगे, तो परस्ट परस्ट शुड नो, वें टो हिस एंड वें टो स्माहिल, वो जानना चाहिए, वरना लोग गलत वर्ड, अंग्रेजी में उसको बोलते है, यह नो नाइब, यह वेरी स्मार्ट, अभी रूप गोस्वामी, सनातन, सनातन गोस्वामी क्या है, इस एंबलम ऑफ यूमिलिटी, जब हम विनमरता की बात करते हैं, तो हमारे आचारे सनातन गोस्वामी, जिस प्रकार से गहास के तिनके को ले करके, स्वी चेतन प्राहप्रू के सामने बिल्कुल नतमस तक हो गए थे, वो उसी का उधारन तो देते, लेकिन सनातन गोस्वामी ने क्या किया, जब वो जेल में थे, किस तरीके से चतुराई से उन्होंने जो है, जेल कीपर को जो है, मना के, समझा बुजा क वहाँ से निकल गया, चतुराई दिखाई के नहीं, ओ ठीक है, मैं इधर ही रहूंगा, जो है, वो देखा जाएगा, मैं हम्मल बन के रहता हूं, बिल्कुल ने, उन्होंने अपनी चतुराई दिखाई, ये चतुराई कैसे आती है, ये चतुराई क्रिष्ण के भक्ति से आ करते हैं, जिसी कि वे उनके पास और समर्पित हो सके, जो एही कृष्ण बड़े, सही बड़ा चतुर, जो वेक्ति क्रिष्ण का भचन करता है, उससे चतुर वेक्ति कोई नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद प्रोजी, बहुत अच्छे तरीके से आपने इस प्रश्न का उतर बड़े और समझाया में, अगले प्रश्न के और बढ़ते हैं लोग, जो फो फन, I was planning to make a tattoo of Vaisnastilak on the back and lower back, as it gets difficult to do so, using chandan and our own hands, would that be wrong? तो पूछना चाहते हैं कि मैं एक वैशना तिलक का टैटू बनवाना चाहता हूं अपने पीछे और अपने नीचे, मतलब कमर के नीचे, लोर बैक, तो क्या ये, तो कि वहां पर तिलक लगाना थोड़ा सा मुश्यल होता है, तो क्या ये गलत है? तो क्यों लगा पा रहे हैं, क्योंकि हमने प्रैक्टिस की हैं, अभ्यास कीजिए, इस नॉट सो डिफिकल्ट, डॉन्ट दॉट दॉट जो विधी बताई गही है आचारे द्वारा, उस विधी का पालन करते हुई आप कीजिए, आपका भाव बिलकुल सही है, आप हर जगा व इत वे नॉट भी परफेक्ट बट इतल भी दे, अल्टिमेंटली क्रिष्ण भाव गराई जनारदन हैं, यस, मूर्खो वदती विष्णाय धीरस वदती विष्णवे, उबयम्तु समंपुन्यम भाव गराही जनारदन है, मूर्खो वत्ती होता है, वो क्रिष्णाय नमह, विष्णाय नमह बोलता है, विष्णवे नमह, लेकिन दोनों को एक समान जो है भगवान की कृपा मिलती है, क्यों कि क्रिष्ण भाव गराई है, अगर वसी क्रिष्णा देखेंगे कि इसने प्रयास किया अपना मेरा समरन करने के लिए, वाट थास पावर इस दा मंत्र, श अगर आपने अपना प्रयास परफेक्ट किया है, तो भगवान ज़रूर प्रसंद होके आपके रक्षा करेंगे, जो आई, धन्यवाद प्रोजी, धन्यवाद प्रोजी, अगली प्रश्नी क्यों बढ़ते हैं, तो किया हमें राधा खर्श्न की पंटिंग, अधन हाथा टे czाहिए, छेटना क्रॉण सा एक्रिस्हना प्रोजी कि अधना चाहिए? घर और, कि यह वैक प्रफेक्श बढ़ते करेंगे इस क्रिश्न से कॉछना गाश्ा प्रोज सणंस्तर्स जो है आपकी बढ़ रही है आपको देखकर कि दूसरों की भी बढ़ रही है चेतना तो आप पहन सकते there is no problem ultimately क्या है दिखिए शास्त्र का नियम के सभी सर्व विदी निशेदातु ये तो योरिवकिंग करें वो क्या है स्मर्तव्यम सततम विष्णुम वी स्मर्तव्यम ना कुझातु सकते तो हमें जो है क्रिष्ण का स्मर्ण करना है और क्रिष्ण का विस्मर्ण कभी नहीं करना है और सारे विदी विदान जो है इनके आदिल है तो whole principle is remembrance of Krishna principle जानिये सिध्धान क्या है क्रिष्ण को स्मरंड करना तो अगर आपका कृष्णा और रादा रानी का स्मरंड बढ़ रहा है no problem किसी और का बढ़ रहा है no problem पहनी है लेकिन वो सांभाल के रही है सावधान रही है जिब आप ड्रेस पहल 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 तो ओके प्रभुजी अगले प्रेशन के और बढ़ते हम I hope Swetha जी को प्रेशन का उत्तर मिलाओगा दीप यह प्रेशन को पूछ रहे है Hare Krishna प्रभुजी I am doing job in a private company ITS and targets are very tough in order to meet targets sometime I had to lie to manager is it right दीप पूछना चाहते है कि प्रभुजी मैं एक private company में काम करती हूं और वहाँ पर बहुत सारे target हमें मिलते हैं जिने पून करना थुड़ सा मुश्किल होता है और उनको पून करने के लिए कई बार में अपने manager से जूट भी बोलती हूं तो क्या यह सही है जूट बोलना अधर्म है It's fact असत्य बोलना जो है अधर्म का लक्षन है It's gambling चार नियम का उलंगन करना है लेकिन अगर आप Krishna के लिए जूट बोल रहे है With the blessings of your mentors आपने भगतों से विचार जितना हो सेगे जूट नहीं बोलना चाहिए देखिए आप जो है चतुराई से avoid telling the truth ठीक है ना आप सत्य को चुपाईए that is better than telling lies अगर आपने एक बार जूट बोल दिया तो बार बार आपका जूट आपको और जूट बोलने पड़ेंगे और किसको कौन सा जूट बोला था कब कौन सा जूट बोला था किस दिन कौन सा जूट बोला था ये सारी चीज़े याद रखनी होंगी why to unnecessarily complicate your life so better to speak the truth लेकिन आपको लगता है कि इससे हानी होगी मेरी या अन्यों की तो सत्य को चुपाने का प्रयास कीजी but to life of Krishna there is no problem बहुत बार लोग बताते हैं कि उधिश्टिल महाराज जो है उधिश्टिल महाराज का रत जो है माभारत युद में वो जमीन पर नहीं था वो उड़ रहा था उपर था जमीन के उपर था दिव्यस्तर पर था क्योंकि वो दिव्य पुरुष्टे धर्म के प्रतिक थे लेकिन जैसे उन्होंने जुट बोला क्या अश्वत्तामा कुंजर मरोवा अश्वत्तामा नामा गज जो है मर गया है तुरंत उनका रत नीचे आ गया ये गलत है चुँँ उनका रत जो है नीचे इसलिए नहीं आया क्योंकि उन्होंने जुट बोला उनका रत नीचे इसलिए आया उनके उनके उपर मिर्भर है, depending on Krishna, बागी सब साप एक्षय सस्ते हैं, so Krishna भावनामृत को समरक्षन करने के लिए, या फिर Krishna भावनामृत सेवा करने के लिए, mentor से पूछताच करके, आप कभी कबार, it should not become a regular practice, जूट बोल सकते हैं, अगर आवश्यक हैं तो, अनावश्यक जूट कभी नहीं बुलना चाहिए, वो अधर्म है, टेक्या, बहुत धन्यवाद तो जी, बहुत अच्छे तरीके से आपने इस प्रश्न का उतर दिया, अगले प्रश्न के बढ़ते हैं हम लोग, स्वेता जी का है, प्रभू, इव वी कांट दू, विसर्जन और निर्माले, प्रभू जी अगर हम निर्माले में जाके विसर्जन नहीं कर पाते हैं, तो क्या ऐसे हमें पेडों के जो गमले हैं, या आपर डाल देना चाहिए? अगर आप जो महाप्रसाद है, नगवान के, वो मिटी में भी डालते हैं, there is no problem, you are putting it on earth, इस आला उचास्त्र द्वारा, ये जो है, प्रमाणित है, no problem, आप कर सकते हैं, ये बहुत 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 देना अत्रू, अगली प्रेशनिक के और बढ़ते हैं, प्रेम जी पूछने चाहते हैं, हरे कृष्णा प्रभुजी प्रणाम, I watch all the shows without missing, which कि है बहुत बहुत हो, any time, so always mention where are you from, आप कहां से बोलरहे हैं, उसे बाकी बगतों भी प्रेंडहा मिलेगी, हमेंभी फ्रेंड़ा मिलेगी, और आपका अगर आसपास है तो हम फकड़ लेंगे आपको अरे कुछन धन्यवाद प्रभूजी और प्रेम जी हम आपको भी धन्यवाद देना चाहेंगे कि आप लगतार यह देखते हैं और इतना प्रेम हम लोग करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका अगला प्रश्ण प्रियंक शर्मा जी का है प्रभुजी भक्ति में अचानक रस्क कम क्यों हो जाता है अगर आप माधूरिय कादिम बिनी विश्मनाद चक्रति ठाकुर का ये जो गरंते पड़ते हैं, तो उसमें सादक किस दौर से गुजरता है, किस अलग-अलग माइल्स्टोन से गुजरता है प्रेम भक्ती प्राप्त करने के लिए, उसके बारे में जो है, बहुत ही दिटेल म विस्तार में उलेग दिया गया है, तो उसमें विश्मनाद चक्रति ठाकुर एक अनिश्टित भजनक्रिया में एक स्तर बताते हैं, जिसका वह सरे है, उससे बहुत सरे स्तर है, तरंगरंगिनी, घरतरर्ड, तो ये जो आप बात करें कि अचानक रस आता है, फिर कम हो जाते है, आता है, फिर कम हो जाते है, वो क्या है, घरतरर्ड, कभी उपर, कभी नीचे, कभी उच्छाई, कभी अनिश्टित भजनक्रिया का लक्षन है, इसका मतलब है कि अभी तक हम लोग अनर्द से पूरी तरम मुक्त नहीं हुए हैं, हमें क्या करना चाहिए, तीन चीजे करन करते हैं, हर बार आप एक माला जब करते हैं, जैश्री, कृष्ण, चैतन्य, प्रभुन, इत्यानंद, श्री, अद्वईत, अदाधर, श्रीवा, साधिक, और भक्तर, दूसरा, जब करते रही है, जब गो आन चैंटिंग, गो आन चैंटिंग, छोड़ना नहीं, माला छोड निष्टा की सीमा ज़रूर छोएंगे, और या अनर्ति वृति, निष्टा, रूची आसकती, भाव, प्रेम किस तर पर पहुंच जाएंगे, अपने अपने अपने, ये तीन चीज़े करेंगे, तो, इट विल डेफिनेटली हापन, शुरुद्ध नाम किस तर पर हम लोग नाम जब करेंगे, तो, की गो ओन चैन्टी, गोड, जी धन्यवाद प्रोटी, अगले प्रेश्टन के वर बढ़ते हैं हम लोग, सौरप कमार जी पूछ रहे हैं, मरने के बाद, पहले इंसान स्वर्ग नर्ग के प्रोसेस में जाता है, की पितर बनता है, की इस्प्रिड इस्प्रिड वर्ल्ड जाता है, या फिर चौरासी लाक में जाता है, प्लीज एक्स्प्लेन, तो, बहुत सारे प्रेश्टने हैं उ प्रश्ण पूचे पहली बात तो है कि जैसे मरने के उपरान जो है यमदूत सामान्यत ग्यक्ति को जो है जो भक्त नहीं है उसको चित्रकुप के पास लेके जाते हैं उसकी आत्रा होती है तो यमराज जी के जो capital है सम्यमणीपूर वहां जाता है चित्रकुप जी जो है उनका यह option उसी व्यक्ति के पास होता है कि आपको पहले कौन सा भोगना है स्वर्ग या नर्ग तो उसका चैन कर सकता है यह को positive minus cancel नहीं होता maths की तरह नहीं है plus five minus three equal to plus two no अगर आपका plus five स्वर्ग है तो आपको वो भी जहिलना है और minus three है तो नर्ग भी जहिलना पड़ता है आपक और चौरासी लाग योनी का चैन व्यक्ति करता है अपने कर्मनुसार उसको अपना चैन करना होता है इस वेरी complicated process लेकिन थिर भी आत्मा की चार lecture series हमने ली थी पाचवा भी अभी हाली में लिया हमने तो खृपा करके जो है आप उसको देखिए आपको detail में इसका analysis मिलेगा तो जरूर आत्मा की यात्रा के बारे में जरूर सुनिया बार्ट डीटेल में हमने चर्चा की है इसमें जी दन्यवाद प्रभुजी सेकिंड लास्ट प्रशन क्यों बढ़ते हम हमारे कि सिद्धार तेवारी जी का प्रश्न है sometime I waste my day and regret at night and overthinking what immediate step I should take to bounce back सिद्धार जी पूछने चाहते हैं कई बार मैं दिन का अपने जो समय है नस्ट कर देता हूं या खराब कर देता हूं रात में उसके लिए बहुत ज़्यादा चेंतित होता हूं रिग्रेट करता हूं और बहुत ज़्यादा overthinking मैं करता हूं सोचता हूं तो ऐसे क्या step ली जाए जिससे मैं बापिस अपनी चेतना में आ सकूँ है मैं बाउंस बैकर पाहूं में चीज जो लैकिंग है सिदार जी इस फर्स थिंग यू डोंट हव अ प्लान आपको जो है दिन चर्य का कोई प्लान नहीं है यह लिए लिगिंग बई डिफॉल्ट और नॉट बई डिजाइन यानि कि अपना डे प्लान करता है उसका फेलियर का परसंटेज ताइमेस का काफी कम हो जाता है तो नुबर वन प्लान यूर्ड येस वह बहुत सारी डिविएशन होंगे इधर उदर लेकिन यूर्ट कम बैक उसको डिसिप्लीन बोलते है और ये डिसिप्लीन तब आएगा जब आप हरे कृष्ण महामत का जब करेंगे तो माइंड के उपर कंट्रोल आता है तो डिसिप्लीन तो deviations कम हो जाएगे तो नुबर वन immediate step make a plan and try to try your best to stick to that plan yes उपर नीचे उतार चड़ा होगा लेकिन at least you will not end up wasting the whole day पूरा दिन जो बरबाद नहीं होगा थोड़ा दिन बरबाद होगा चलेगा इस तरीके से second thing congratulate yourself when you have some improvement थोड़ी बहुत सुधार भी होती है न जैसे मैंने कल 6 गंटा बेस्ट किया लेकिन आज 5 गंटा very good आदा गंटा कम किया ना बेस्ट celebrate ऐसे करके धीरे धीरे इंप्रूव करते समय time wastage अपना कम कीजिए these are immediate tips first of all have a plan you don't have a plan ठीक I have a plan प्रभुजी then I would say you don't have a goal I have goal also प्रभुजी then you don't have purpose why we do what you do हमेशा अपने आपको यह purpose याद दिला हो कि मैं यह चीज क्यों कर रहा हूँ जितना strong आपका motive है उतना ही strong आपका motivation रहेगा याद रखेंग amazing answer प्रभुजी बहुत बहुत धन्यवाद लास्ट प्रश्ण के और बढ़ते हैं प्रभुजी हम आचके सूरज राओ जी का प्रश्ण है हरे कृष्ण प्रभुजी वैन वी कीप चैंटिंग ऑन अवर तुल्सी माला रेगुलर्डी दस्द माला डवलप एनी काइंड ऑफ पावर थेंक्स तो है पूछना चाते सूरज जी कि जब हम तुल्सी माला पर जब करते हैं नियमित हम उनकी सेवा करते हैं ताकि हमें भी बोलोप में जो है स्तान प्राप्थ हो जाए सेवा प्राप्थ हो जाए राधा कृष्ण के उसकी अभिलाशा करते हुए हम उनकी सेवा करते हैं तो उनके उनके संपर्क में आने से हमें पावर ज़रू डवलप होगा पावर ऑब भक् करते हैं चीग है बहुत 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 थैने बाद प्रोजी आपने बहुत यह अच्छे तरहीज़े सेशन को लिया मैं जिस्ट ब्रीफली आपसे चाहूंगा कुछ concluding words इस session के लिए concluding words एक ही चीज़ बोलूँगा यह session था tattoo use करने चाहिए कि नहीं है principle याद रखिए principle दो चीज़ principle बहुत important है पहला की हमें Krishna का स्मरण बढ़ाना है हमेशा Krishna को याद रखना है कभी Krishna को भूलना नहीं है लहीं Krishna को स्मरण करने के तरीके जो आचारेगंड में जो दी है अगर हम उनके अनुसार हमारा जीवन शेली रखेंगे तो हम अधिकतर लाभान बित होगे just remember this मौद मौद धन्यवाद Hare Krishna Hare Krishna आपने देखा किस प्रकार से आज अगर भगवान के नाम को अपने शेली पर धारन करते थे और ऐसा बताते हैं अगर कोई विक्ति मजाक में भी या फिर किसी के परिहास में अगर भगवान के नाम को लेता है या लिखता है या फिर उसको देखकर उसे चेतना आती है तो उसे बहुत ही फाइदा मिलता है और एक और बहुत काम की चीज़ प्रभुजी ने बढ़ाई कि अगर किसी विक्ति ने इन चीज़ों को धारन किया हुआ है तो यम्राज जी या यम्दूत उस विक्ति को हाथ नहीं लगाएंगे क्योंकि यम्दूत बताते हैं यम्राज जी यम्दूत उसे कहते हैं कि ये उनके जीरेडिक्षन अर्थात उनके कारच छेतर की बाहर की लोग है उन्हें के विल पापी लोगों को पकड़ना है ना कि ऐसे लोग जिन्होंने भगवान के प्रती अपना प्रेम जागरत कर लिया है लेकिन उन्होंने ये भी बताया कि ये टैटूस हमें ध्यान रखना चाहिए कुछ ऐसी जगह है जहां पर हमें नहीं बनवाना चाहिए जिसक नए topic के साथ तब तक के लिए Hare Krishna